स्वागत है आपका फेट पुजा की किचिन में आज हम बनाएंगे गर्मा गरम ब्राउनीज वो भी कढ़ाई में टेस्टी ब्राउनीज हेल्डी वर्जिन में जिसमें ना मैदा ना चॉकलेट ना ही चीनी है साथ में इसमें एक ऐसा ट्विस्ट दिया है जो सभी कॉफी लवर्स बेहत पसंद करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है काला खजूर इसके हमने बीज निकाल दिये है यह देखें और साथ में हम लेंगे 200 ml गुनगुना दूद इस काले खजूर को आपको इस दूद में भीगा कर रखना है लगबग 30 मिनिट के लिए 30 मिनिट के बाद इसे एक चट्नी ग्राइंडर में निकाल के लिए और जो बचा हुआ दूद है उसे भी हम डाल देते हैं और अच्छे से फाइन पेस्ट बनाकर रेडी कर लेते हैं पिलकुल इसी तरह अब एक बड़ा सा बोल ले और उसमें डाल दे देख टी स्पून कॉफी पाउडर और साथ में इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून गरम पानी आप कोई भी ब्रैंड का कॉफी पाउडर इस्तरमाद कर सकते हैं इसे अच्छे से पेट कर ले और ये अपना एस्प्रेसो हो जाता है अब इसमें डालेंगे एक चोथाई कब गिहु काटा और आधा कब रोल्ड ओर्स साथ में हम डालेंगे स्वादनुसा नमक और ये डेट्स का पेस्ट यानि काला खर्जूर का पेस्ट हम एड़ कर देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करके लिए लेता हैं ये नहीं चॉकलेट का युचुली ब्राउनी चॉकलेट से बनता है लेकिन आज हम इसका एक ट्विस्ट दे रहे है कॉफी पाउडर के साथ तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून बटर और एक टी स्पून बेकिंग पाउडर और आप अच्छे से मिला देते हैं इस पैटर के साथ इसकी कंसिस्टेंसी देखे ये कंसिस्टेंसी है अब एक बेकिंग ट्रे पर बेकिंग पेपर बिछा दे और यह जो मिश्रन हमने रेडी किया है खजूर का और ओट्स और गहू का आटे का उसे हम इसमें डाल देते है और अच्छे से फैला कर लेंगे स्पैटिला के मदद से, इसके साइड्स को आप अच्छे से टक कर लें ताकि ब्राउनी का जो स्क्वेर शेप है वो अच्छे से निखर कराए और हातों के मदद से इसे इस तरह से प्रेस कर लिए अब थोड़ा सा स्प्रेंकिल करते हैं ओड्स, पोड़ा से हम डालेंगे इसमें पीस्ता पावड़र और साथ में इसमें डालेंगे उल नटियानी की अक्रोट इसे भी हमने चॉप कर लिया है अब पढ़ली सही प्री हिट कर लीज्ये कडाई जिसमें हमने डाला है derivale salt जौड़ा नमक और उसमें हमने प्रीहिट किया 10 मिन अगर यह अच्छे से निकल कर आए तो इसका मतलब आपका यह ब्राउनी बनकर रेडी हो चुका है गैस बन कर ले और इसे प्लाटफॉर्म पर निकाल कर ले लेते हैं इसे थोड़ी देर के लिए थंडा होने दे बाच से 10 मिनिट के लिए और अब इसे निकाल देते हैं बेकि और प्लाटफॉर्म पर या फिर कोई भी प्लेट के उपर रख देते हैं साइट से टक कर ले और चूरी के मदब से इसे अब हम काट लेते हैं बिल्कुल ब्राउनी के शेप में तो देखे हमारा एस्प्रेसो ब्राउनी बनकर रेडी है दिल से बनाएए दिल से खाये यह ए जरूर बताएगा मुझे कॉमेंट सेक्शन में और इसी तरह आपको पेट पूजा के विडियो पसंद आते हो तो जरूर इस चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग पेट पूजा